जय हिंद साथियों। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि ssc gd form को ऑनलाइन करने से पहले हमें इसके बारे में जानना चाहिए कि इसमें कौन सारी वैकेंसी है, कि कौन कौन सी वैकेंसी का कितना ड्यूटी है और इसके कहाँ पे ड्यूटी होगी, इसके job profile क्या है, कितने घंटे की ड्यूटी है और कितनी सैलरी है, कितनी छुट्टियाँ मिलेगी और प्रेफरेंस हमें क्या-क्या डालना चाहिए जिससे हमको अच्छी वैकेंसी मिले, अच्छी ड्यूटी करना पड़े, अच्छी सैलरी मिले और अच्छे से हम देश सेवा करके अपने घर वापस लौट सकें। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह की अपडेट पाने के लिए। तो चलिए दोस्तों, पहला बात करते हैं कि ssc gd आपकी बहुत सारी वैकेंसियाँ लेके आती है, जिसमें कि है NIA, SSF, SSB, ITBP, CISF, BSF, CRPF और ASSAM_RIFLES। इन सभी जीडी की वैकेंसी के लेकर ssc gd एक नई वैकेंसी लाती है। इसके लिए दोस्तों आपकी मेल कैंडिडेट की मैक्सिमम हाइट 170 सेमी होनी चाहिए और फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन सेमी होनी चाहिए। इसमें रनिंग की बात करें तो रनिंग मेल के लिए 5 किमी की रनिंग 24 मिनट में और फीमेल के लिए 1600 मीटर की रनिंग 8.5 मिनट में। फिर मेडिकल और एग्ज़ाम के लिए दोस्तों आपकी 100 क्वेश्चन 90 मिनट में करने रहते हैं, जिसमें कि आपके 25 जीके से, 25 रीजनिंग से, 25 मैथ से और 25 हिंदी या इंग्लिश सब्जेक्ट से होता है और वन अपन फोर की माइनस मार्किंग होती है। इसके लिए दोस्तों आपकी एज जो है 18 वर्ष से 23 वर्ष रखी जाती है, जिसमें कि 5 साल की छूट है एस टी एस सी को और 3 वर्ष की छूट है ओ बी सी और एक्स सर्विस मैन वालों को। तो दोस्तों इसमें हमने बात किया कि NIA है, SSF है, SSB है, ITBP है, CISF है, BSF है, CRPF है, ASSAM_RIFLES है। तो इसमें दोस्तों जो दो वैकेंसी है NIA और SSF, ये दोनों अलग हैं, एक अलग टाइप की है। और वो जो vacancy SSB, ITBP, CISF, BSF, CRPF, ASSAM_RIFLES, ये सभी सेम है। ठीक है, तो पहले हम इनके बारे में बात कर लेते हैं कि इनका ड्यूटी क्या है, कहाँ पे ड्यूटी लगेगी, कितनी ड्यूटी करनी पड़ेगी हमें और कैसा वर्दी मिलेगा और हमें बंदूक मिलेगी, गन मिलेगी या नहीं मिलेगी, क्या है क्या है, सारा बात करते हैं। ठीक है, तो पहले बात करते हैं हम NIA की, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की। इसके दोस्तों गठन किया गया आतंकवादी गतिविधियों को रोकने के लिए एक प्रकार की खुफिया जानकारी इकट्ठा करती है NIA। इसके लिए दोस्तों आपकी जो ट्रेनिंग होती है वो दिल्ली में होती है और इसमें जो ड्यूटी होता है दोस्तों डे और नाइट दोनों ड्यूटी लगता है। ठीक है, सुबह में 9 से 5 तक लग सकता है या आपकी नाइट में भी ड्यूटी लग सकती है। ठीक है, इसमें NIA वालों को दोस्तों ट्रैवलिंग करना रहता है, जैसे आपकी जो ड्यूटी है कभी यहाँ लग सकती है, कभी यहाँ से दूर भी लग सकती है। तो ज़्यादातर इनकी जो ड्यूटी है दोस्तों ये बड़े-बड़े शहरों में होती है, जैसे हैदराबाद है, दिल्ली है, गुवाहाटी है, लखनऊ है, मुंबई, कोलकाता, जम्मू कश्मीर, ऐसे बड़े बड़े जगहों पे इनकी ड्यूटी लगती है। अब इसमें हम बात करते हैं प्रमोशन की दोस्तों। तो प्रमोशन के लिए दोस्तों इसमें पाँच साल के बाद ही प्रमोशन हो सकता है और वैसे आप डिपार्टमेंटल एग्जाम दे के प्रमोशन ले सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों लीव के बारे में। तो इसका जो NIA का लीव है तीस ई एल मिलता है, थर्टी ई एल और एट सी एल है। इसमें प्लस पंद्रह आपको मेडिकल का मिल जाता है और इसमें बात करें तो गन और यूनिफॉर्म नहीं मिलता है। ये एक प्रकार की सिविल जॉब है, अर्थात इसमें आपको खुफिया बन के जानकारी प्राप्त करना रहता है, इसलिए आपको इसमें गन और यूनिफॉर्म नहीं मिलता है, क्योंकि इसमें आपकी सपोर्ट के लिए दिल्ली पुलिस अर्थात स्टेट पुलिस आपके साथ रहती है, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों SSF की, ठीक है। SSF का जो है दोस्तों ये सचिवालय सुरक्षा बल है। इसकी जो ड्यूटी है सचिवालय पे ही लगी रहती है और इसकी ड्यूटी ज़्यादातर आपकी दिल्ली में रहेगी और आपकी जो ट्रेनिंग है इसके दिल्ली पुलिस के साथ ही आपकी ट्रेनिंग होगी और वर्दी भी आपको दिल्ली पुलिस की सेम वर्दी मिलेगी। इसमें तीन शिफ्टों में ड्यूटी होती है, मॉर्निंग में, आफ्टरनून में, नाइट में। जैसे सुबह में आपकी सात से एक बजे तक दोपहर तक और एक बजे से शाम सात बजे तक, या आपकी अगर नाइट में करते हैं तो डबल शिफ्ट की ड्यूटी रहती है सात शाम से सात सुबह तक। दोस्तों एक घंटे में अर्थात एक दिन में आपको छः घंटे की ड्यूटी रहती है। इसमें SSF में आपको सैटरडे संडे और हॉलीडे का छुट्टी रहता है, अर्थात रेस्ट रहता है, आपको सैटरडे संडे रेस्ट रहता है और पचास ऑफिशियल लीव इसमें मिल जाता है। तो SSF में ज़्यादा छुट्टियां हैं और अच्छी खासी वैकेंसी है, तो ठीक है दोस्तों, तो आप इसे देख लीजिएगा। प्रेफरेंस डालते समय आप SSF को, NIA को पहले डालिएगा, ठीक है, क्योंकि ये दोनों वैकेंसी अच्छी हैं। अब बात करते हैं, ये दोनों तो क्लियर हो गया। अब हमारा बचा SSB, ITBP, CISF, BSF, CRPF, Assam rifle. इनमें क्या क्या है? इसमें दो प्रकार की जॉब होती है दोस्तों, एक बॉर्डर एरिया की होती है, एक प्लेन एरिया की होती है। तो जो हमारा CISF है ये प्लेन एरिया की है और SSB, BSF, ITBP ये बॉर्डर एरिया है, जबकि CRPF और असम राइफल ये प्लेन एरिया है, ठीक है। तो बात करते हैं हम पहले CISF की। जो CISF की ड्यूटी है दोस्तों ये आपकी एयरपोर्ट, इंडस्ट्रियल एरिया जैसे बड़े-बड़े जगहों पे लग सकते हैं, बड़ी-बड़ी इमारतें हैं वहाँ पे आपकी ड्यूटी लग सकती है, ठीक है दोस्तों। इसमें आपकी हम बात करते हैं कि इसमें ड्यूटी कहाँ पे लगेगी, प्रमोशन कैसा होगा, यूनिफॉर्म और डे नाइट ड्यूटी के बारे में, ठीक है। और आगे हम बात करेंगे, ये सभी सेम है तो इनका हम बात करेंगे कितना ड्यूटी है, ट्रेनिंग कितना है, पेमेंट कितना है, लीव कितना है और सैलरी कितनी है, ठीक है। तो इसमें हम CISF की बात करें, एयरपोर्ट इंडस्ट्रियल एरिया में रहती है। इसमें आपका प्रमोशन है दोस्तों वो दस से बारह साल के बाद ही आपको इसमें हवलदार बनाया जाएगा और अगर आप डिपार्टमेंटल एग्जाम देते हैं तो आप पहले बन सकते हैं।
इसमें आपको गन और यूनिफॉर्म मिलता है। इसमें आपकी ड्यूटी डे एंड नाइट दोनों रहती है। अगला एसएसबी। एसएसबी का जो गठन है दोस्तों ये आंतरिक सुरक्षा बल, जैसे नेपाल है, जम्मू कश्मीर का बॉर्डर है, इनकी ड्यूटी यहाँ पे लगती है। और इसमें भी हम बात करें दोस्तों तो डे एंड नाइट ड्यूटी दोनों रहती है। और प्रमोशन की बात करें तो इसमें 10 से 12 साल के बाद ही आप हवलदार बन सकते हैं। इसमें दोस्तों आपको यूनिफॉर्म और गन दोनों मिलते हैं। इसके ज़रिए आपको डेली ड्यूटी करना पड़ता है, अर्थात सातों दिन आपकी ड्यूटी रहती है। इसमें भी डिपार्टमेंटल एग्जाम देके प्रमोशन ले सकते हैं। अगला है BSF. BSF का जो ड्यूटी रहता है दोस्तों वो Pakistan border, Bangladesh border, border के लिए होता है, ठीक है। इसमें भी आपको प्रमोशन जो रहता है दोस्तों 18 से 20 साल के बाद आपको हवलदार बनाया जाता है और डिपार्टमेंटल एग्जाम देके आप पहले भी बन सकते हैं, ठीक है। इसमें भी आपको गन और यूनिफॉर्म मिलता है, देख सकते हैं आप। और इसमें डे एंड नाइट दोनों ड्यूटी रहती है। अब बात करते हैं ITBP. तो ITBP का जो गठन है दोस्तों वो इंडिया चाइना बॉर्डर के लिए इसका गठन किया गया है। इसमें आपको प्रमोशन थोड़ा स्लो है, 15 से 16 साल के बाद ही प्रमोशन हवलदार के पोस्ट पे मिलता है और डिपार्टमेंटल एग्जाम देके आप पहले भी ले सकते हैं। इसमें भी गन और यूनिफॉर्म मिलता है, डे एंड नाइट की ड्यूटी रहती है। अब बात करते हैं CRPF. तो CRPF जो होता है दोस्तों वो एक प्रकार की ऑल इंडिया पुलिस बोल सकते हैं इसको। इसकी ड्यूटी कहीं भी लग सकती है, जैसे कहीं आपदा आ गया, कहीं दंगा हो गया, बाढ़ आ गया, इन सभी जगहों पे ये ऑल इंडिया पुलिस है, कहीं भी इनकी जॉब लग सकती है। इसमें भी प्रमोशन थोड़ा स्लो है, 18 से 20 साल के बाद ही आपको हवलदार बनाया जाएगा। और इसमें भी गन और यूनिफॉर्म मिलता है, डे एंड नाइट की ड्यूटी रहती है। प्रमोशन के लिए आप डिपार्टमेंटल एग्जाम देके इसमें भी आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं ASSAM_RIFLES। ये भी एक प्लेन एरिया की ड्यूटी है। इसका जो ड्यूटी रहता है दोस्तों नॉर्थ, जो नॉर्थ इंडिया है उधर ही इसकी ड्यूटी रहेगी, नॉर्थ इंडिया में, ठीक है। और इसमें आपकी सेम है, गन और बंदूक और यूनिफॉर्म दोनों मिलता है। इसके लिए आपको प्रमोशन के लिए इसमें भी आपको 15 से 20 साल लग सकते हैं। डिपार्टमेंटल एग्जाम देके आप पहले भी प्रमोशन ले सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों इनकी ड्यूटी कितनी है। CISF, BSF, SSB, ITBP, CRPF, ASSAM_RIFLES की, अर्थात इनकी कितनी ड्यूटी करनी पड़ती है। तो दोस्तों इसकी जो ड्यूटी है वो 8 घंटे की ड्यूटी होती है, ठीक है। या तो आपकी ड्यूटी कहीं 8 घंटे लगातार लग सकती है, ठीक है, या कहीं आपको 3 घंटे की ड्यूटी 6 घंटे रेस्ट, ऐसे करके आपको 8 घंटे की ड्यूटी देनी पड़ सकती है, ठीक है। तो आप इसको समझ सकते हैं। अगला है ट्रेनिंग। ट्रेनिंग इसका 44 वीक की ट्रेनिंग होती है, अर्थात 44 सप्ताह की ट्रेनिंग होती है। और ट्रेनिंग के दौरान दोस्तों आपकी फुल सैलरी मिलती है, ओनली एच आर ए छोड़ के। एच आर ए जो होता है, एच आर ए छोड़ के फुल सैलरी आपकी मिलती है। लीव की बात करें दोस्तों तो लीव इसमें 60 ई एल है और 15 सी एल है, ठीक है। तो पचहत्तर के करीब छुट्टियां हैं। इसमें आपकी तीन महीने पे आप छुट्टी ले सकते हैं। इसमें तीन महीने के बाद आपको छुट्टी कभी भी मिल सकती है, ठीक है। अब जॉब की बात करें तो इसमें कितनी जॉब है, तो दोस्तों इसमें जॉब जो है वो संतावन वर्ष तक की है, फिफ्टी सेवन ईयर की जॉब है। अगर आप बीस साल पे जॉब में पाते हैं तो थर्टी सेवन ईयर जॉब करेंगे, संतावन पे आपको रिटायर कर दिया जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों इसमें सैलरी कितनी बनती है। दोस्तों ssc gd की जो भी जो भी वैकेंसी है इसकी बेसिक पे रहता है इक्कीस हज़ार सात सौ, इक्कीस हज़ार सात सौ आपकी बेसिक हो गई और डीए आपका अट्ठाईस परसेंट जोड़ लीजिए तो छः हज़ार छिहत्तर रुपये हो गया और एच आर ए आपका आठ परसेंट, सोलह परसेंट, चौबीस परसेंट है, ठीक है। आपके एरिया पे डिपेंड करता है, तो ठीक है आठ परसेंट, सोलह परसेंट, चौबीस परसेंट हम इसका मिनिमम ही ले लेते हैं, दस परसेंट ही जोड़ते हैं, ठीक है, ना ज़्यादा ना कम, ठीक है। तो दो हज़ार ये हो गया, ठीक है। और टी पी टी अलाउंस जो है वो भी आपका दो हज़ार जोड़ लीजिए और आपका जो राशन मनी बनता है पैंतीस सौ अड़सठ रुपये बनता है। तो अगर हम टोटल सैलरी जोड़ें दोस्तों तो यहाँ पे आपकी पैंतीस हज़ार अस्सी रुपये हो रहे हैं टोटल सैलरी, ठीक है। अब इसमें देखिए आपको बहुत सारा अलाउंस भी मिलता है, जैसे कि अगर आप बाहर ड्यूटी जाते हैं तो उसमें आपको टीए मिलते हैं जो कि पाँच सौ पर डे होते हैं, ठीक है। और अगर आपकी ड्यूटी इनमें से बॉर्डर एरिया में चले गए तो बॉर्डर अलाउंस आपका मिलता है मैक्सिमम सत्रह हज़ार रुपये बॉर्डर एरिया का अलाउंस मिल जाता है। पैंतीस हज़ार आपकी तो ये सैलरी है और सत्रह हज़ार वो प्लस में मिल जाता है, ठीक है। जैसे आपके बॉर्डर छत्तीसगढ़ बॉर्डर है, जम्मू कश्मीर बॉर्डर, जो भी बॉर्डर है इन पे आपके जाने के मैक्सिमम सत्रह हज़ार और बढ़ जाते हैं। और इसमें ड्रेस अलाउंस है दोस्तों जो कि दस हज़ार आपको एक साल में एक बार मिलता है ड्रेस के लिए दस हज़ार, ठीक है। तो अब बात करते हैं दोस्तों इसमें एन पी एस, जो आपका पेंशन है वो आपको न्यू पेंशन सिस्टम है, एन पी एस है, इसके ज़रिए आपको पेंशन मिलेगा। इसमें आपको कोई एक्स सर्विसमैन का दर्जा नहीं है। दोस्तों आज के वीडियो में हमने यही बात किया कि हमें प्रेफरेंस में क्या-क्या डालना चाहिए और इसकी ssc gd के job profile क्या है, ठीक है, डिटेल के साथ हमने समझा। प्रेफरेंस में दोस्तों आपको डालना होगा तो आप NIA, SSF, CISF, SSB, BSF, ITBP, CRPF, Assam rifle डाल सकते हैं। जो इसमें कुछ वैकेंसी इस साल नहीं है तो उसको आप छोड़ के इसी अनुसार क्रम में डाल सकते हैं। और दोस्तों वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। चैनल पर नए होंगे तो इसी तरह के अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो हम मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।